नमस्कार किसान भाइयों, मैं SuryaDeol फिर से हाजिर हूं आपके अपने चैनल Agriculture Guruji में। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे पेढ़ी गन्ने में सागरिका कब, कितनी व क्यों डालें, सागरिका के क्या-क्या फायदे हमारे पेढ़ी गन्ने में हो सकते हैं, कुछ काम ये करता भी है या फिर नहीं करता है, इसको डालने के कितने दिन बाद ये कार्य करता है, इसके डालने से पहले सिंचाई करें या फिर बाद में करें, कितने रुपए का ये मिलता है, एक एकड़ की डोज क्या है, पूरी विस्तार से जानकारी मैं इस वीडियो में देने वाला हूं। तो वीडियो को आप पूरा देखें, तभी किसान भाइयों आप एक सही और अच्छी जानकारी ले पाएंगे। शुरू करते हैं आज का अपना टॉपिक, पेढ़ी गन्ने में सागरिका के फायदे। वैसे तो किसान भाइयों हम अपने पेढ़ी गन्ना हो या हमारा पौधा गन्ना हो, उनके अंदर बहुत सारे उर्वरक डालते रहते हैं, जिनमें नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास, सागरिका, वर्टेको, कीटनाशक भी बहुत सारे डालते हैं, बहुत सारे ग्रोथ प्रमोटर डालते हैं, बहुत सारी सिंचाइयाँ करते हैं। सब कुछ करने के बाद भी यदि हमारे गन्ने से हमें अच्छा उत्पादन नहीं मिल पाता है तो किसान भाइयों को काफ़ी ज़्यादा निराशा हो जाती है। तो किसान भाइयों, इस वीडियो में जो मैं प्रोडक्ट आपको बता रहा हूं जिसका नाम सागरिका है, ये IFFCO कंपनी का आता है। इसके बारे में विस्तार से जानकारी देने वाला हूं कि हमें अपने पेड़ी गन्ने के अंदर इसको किस तरीके से लगाना चाहिए। तो वीडियो में आप पूरा वीडियो को लगातार देखते रहें। यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे हाथ जोड़कर विनती है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आपको एक से एक अच्छी और नई जानकारी गन्ने से संबंधित मैं आपको लगातार देता रहूँगा और भी अन्य जानकारी मैं आपको देने की कोशिश करूंगा। यदि आपके कुछ प्रश्न हैं, आपके कुछ कमेंट हैं, तो आप मुझे टेलीग्राम पर मैसेज कर सकते हैं या फिर इस कमेंट बॉक्स में बता पूछ सकते हैं। आपके सभी सवालों के जवाब किसान भाइयों बहुत जल्द देने की कोशिश करूंगा। शुरू करते हैं आज का अपना टॉपिक, पेढ़ी गन्ने में सागरिका के फायदे। किसान भाइयों, सागरिका जो है ये समुद्र से, समुद्री शैवालों से उत्पन्न एक तरह का बहुत अच्छा ग्रोथ प्रमोटर है। यदि मैं इसके बारे में बात करूं तो इसका उपयोग लगभग मैं पिछले दो से तीन साल से करता हुआ आ रहा हूं और मुझे काफ़ी अच्छे परिणाम सागरिका से किसान भाइयों देखने को मिले हैं। किसानों, यदि मैं सागरिका को डालने की बात करूं, इसके अंदर और तत्वों की बात करूं तो लगभग इसके अंदर साठ ऐसे पोषक तत्व किसान भाइयों डाले गए हैं या ऐसे साठ पोषक तत्व सागरिका के अंदर हैं जो हमारे गन्ने की फसल के लिए बहुत ही ज़्यादा जरूरी हैं, बहुत ही ज़्यादा अति आवश्यक हैं। यदि हम इसका उपयोग अपने गन्ने की फसल के अंदर कर लेते हैं किसान भाइयों तो गन्ने की ग्रोथ भी अच्छी होती है, गन्ने की टिलरिंग भी अच्छी होती है, गन्ने की मोटाई भी बढ़ती है और किसान भाइयों गन्ने के अंदर जो हमारी टिलरिंग होती है, टिलरिंग में भी बहुत ज़्यादा इजाफा देखने को मिलता है। मान लीजिए आपके एक पेड़ी गन्ने के अंदर से लगभग तीन से लेकर चार कल्ले यदि चल रहे हैं और आप सागरिका का उपयोग सही समय पर सही ढंग से कर लेते हैं तो आपके पेड़ी गन्ने के अंदर कम से कम दो से लेकर तीन जो टिलरिंग होगी, जो कल्ले होंगे वह एक्स्ट्रा बढ़ जाएंगे और किसान भाइयों आपको इससे काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट देखने को मिलेगा। दूसरा किसान भाई, यदि हम सागरिका का उपयोग कर लेते हैं तो हमारे गन्ना जो है हरा भरा लास्ट तक रहता है और बहुत ही अच्छे परिणाम इससे आपको देखने को मिल सकते हैं। गन्ने की ग्रोथ में भी ये काफ़ी ज़्यादा इजाफा और काफ़ी ज़्यादा इंक्रीमेंट कर करके आपको दिखाता है। बात करता हूँ इसका उपयोग आपको कैसे करना है और किस समय पर करना है। तो किसानों, यदि मैं पेढ़ी गन्ने की बात करूँ तो पेढ़ी गन्ने के अंदर सागरिका का उपयोग आपको हमेशा दूसरी सिंचाई पर करना चाहिए। पहली सिंचाई पर आप सागरिका का उपयोग ना करें, क्योंकि पहली सिंचाई पर किसान भाई और भी उर्वरक लगाते हैं। यदि सभी उर्वरक हम पहले पानी पर ही लगा देंगे तो हमें दूसरे पानी पर फिर हम क्या लगाएंगे। जिन किसान भाइयों ने पहले पानी पर सल्फर का उपयोग कर लिया है और एक अच्छे कीटनाशक का उपयोग कर लिया है, वे किसान भाई अपने दूसरे पानी पर सागरिका का उपयोग कर सकते हैं। सागरिका का उपयोग बहुत ही अच्छे ढंग से आप कर सकते हैं। इसकी यदि मैं मात्रा की बात करूं तो सागरिका को आपको लगभग आठ से लेकर दस किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से अपने गन्ने की फसल के अंदर डालना चाहिए। और इसके साथ किसान भाइयों आपको लगभग पैंतालीस से लेके पचास किलोग्राम यूरिया को भी ऐड कर लेना चाहिए। इन दोनों को यदि आप मिक्स करके अपने पेड़ी गन्ने में डलवाते हैं और उसके बाद किसान भाइयों सिंचाई करते हैं तो ये अच्छी तरीके से आपके गन्ने की फसल में रिजल्ट देना शुरू कर देगा। लेकिन एक बात का आप ध्यान दें कि सागरिका जो है काफ़ी लंबे समय में घुलता है। लगभग आप मैं बताऊं आपको तीस से लेके पैंतालीस दिन का समय सागरिका को घुलने में लग जाता है। आप अपने खेत के अंदर डालकर देख लीजिए, जब आप पहले पानी के बाद दूसरा पानी लगाएंगे तब भी सागरिका के दाने जो है उसी तरीके से पड़े रहते हैं। तो इसे जो है घुलने में लगभग तीस से लेके पैंतालीस दिन का समय लगता है। तो इसे आप दूसरी सिंचाई पर दे दें, फिर ये लगातार आपके गन्ने की फसल के अंदर अच्छी तरीके से ग्रोथ करता रहेगा। अब मैं बात कर लेता हूँ इसकी कीमत की। तो किसान भाई लगभग दस किलोग्राम का जो इसका IFFCO, IFFCO के सागरिका का प्राइस है वह लगभग चार सौ पंद्रह रुपये का आपको ये मिल जाएगा। और ये आप कहीं पर भी इफ्को के स्टोर से खरीद सकते हैं, ऑनलाइन इफ्को डॉट इन से खरीद सकते हैं। और भी किसान भाइयों लगभग लोकल दुकानों पे भी अब सागरिका जो है दुकान वाले रखने लगे, आप वहां से भी इसे ले सकते हैं। और सागरिका बहुत ही अच्छा मैं बताना चाहूँगा एक उत्पाद है जो हमारे गन्ने की फसल के लिए बहुत ही ज़्यादा सटीक है और बहुत ही कमाल के रिजल्ट इसके गन्ने की फसल में आपको देखने को मिल सकते हैं। इस तरह से किसान भाई मैं चाहूंगा कि आप एक बार सागरिका का उपयोग अपने गन्ने की फसल के अंदर जरूर करके देखें। और यदि मैं लिक्विड फॉर्म की बात करूं तो लिक्विड के लिए मैं अलग से एक वीडियो बना करके दूंगा कि उसके हमारे गन्ने की फसल के अंदर क्या-क्या फायदे आपको मिल सकते हैं। तो ये था किसान भाई पेड़ी गन्ने के लिए बिल्कुल सागरिका के बारे में पूरी जानकारी कि आप इसको कब, कैसे और किस तरीके से लगा सकते हैं। लेकिन किसान भाई इसका उपयोग करने के बाद आपको पानी जरूर देना है, तभी ये अच्छा रिजल्ट आपको दे करके दे पाएगी। उम्मीद है मैं आपको एक सही और अच्छी जानकारी दे पाया हूं। अगली वीडियो आप किस टॉपिक पर चाहते हैं मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय किसान।